राष्ट्रवादी परिवारों के साथ जनसंवाद साधने तथा पक्ष को मजबूती प्रदान करने हेतु राष्ट्रवादी कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष एवं जल संपदा मंत्री जयंत पाटिल का दौरा 3 फरवरी को हिंगनघाट में हुआ। गढ़चिरौली जिले की अहेरी से जनसंवाद यात्रा प्रारंभ कर दिनांक 3 फरवरी को वर्धा से होते हिंगनघाट पहुंची। जनसंवाद यात्रा में प्रदेशाध्यक्ष नियोजित समय से तीन घंटे देरी से पहुंची, जिसके बाद जल संपदा मंत्री को बेला गांव के पास से बाइक रैली से शहर के महावीर भवन में कार्यक्रम स्थल लाया गया। इस अवसर पर हिंगनघाट विधानसभा चुनाव क्षेत्र के नवनिर्वाचित ग्राम पंचायत सदस्यों का सत्कार किया गया। इस अवसर पर प्रदेशाध्यक्ष जयंत पाटिल तथा महिला प्रदेशाध्यक्ष रूपाली ताई चाकनकर, युवक प्रदेशाध्यक्ष महबूब शेख, युवती प्रदेशाध्यक्ष सक्षना सलगर, विद्यार्थी कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष रविंद्र चौहान और प्रमुख पदाधिकारी की उपस्थिति में हिंगनघाट समुद्रपुर तहसील कार्यकर्ताओं की भव्य पैमाने में उपस्थित थी। संवाद कार्यक्रम में प्रदेशाध्यक्ष ने राष्ट्रवादी परिवार संवाद यात्रा पक्ष के मजबूती के बारे में बताया। इस प्रकार बूथ कार्यकर्ता तैयार करके सभी विधानसभा क्षेत्र में इसकी चयन मजबूत करने की सलाह भी दी। आने वाले समय में राष्ट्रवादी का आमदार क्षेत्र को चाहिए है तो 2019 की गलती को सुधारने की बात कही। हिंगनघाट क्षेत्र के दो गुटों पे अप्रत्यक्ष रूप से टीका करते हुए कुछ बातों को टालने की सलाह भी दी। इस समय राष्ट्रवादी पार्टी में बीएसपी कक्ष के बड़े नेता प्रलय तेलंग का पक्ष प्रवेश जयंत पाटिल के हाथों किया गया। उसके अलावा युवा कार्यकर्ता के तौर पर नितिन नवरखेले के साथ अन्य लोगों ने पार्टी में प्रवेश किया। जयंत पाटिल ने मंच से हिंगनघाट तालुका के आजनसरा बैरिक जल सिंचाई प्रकल्प को जल्द पूरा करने की जानकारी दी। परिसंवाद कार्यक्रम के मंच पर माजी आमदार सुरेश देशमुख, डॉक्टर वसंत बोंडे, आमदार प्रकाश गजभिये, जिलाध्यक्ष सुनील राउत, प्रदेश सचिव प्रवीण कुंटे, अल्पसंख्यक सेल के अध्यक्ष शब्बीर विद्रोही इत्यादि इस वक्त उपस्थित थे। बीसीएन न्यूज के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।